Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. उन्नीस सौ चौरानवे की अनसुनी कहानी। अक्षय कुमार की एक हाथ से डूब जाता करियर अगर अजय देवगन के हाथ न लगती है सुपरहिट फिल्म। आज हम आपको उन्नीस सौ चौरानवे की उस फिल्म के बारे में बताने जा रहे हैं जिसकी वजह से अजय देवगन का डूबता करियर बच गया था और उस फिल्म का नाम है दिलवाले। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस फिल्म के लिए अजय देवगन मेकर्स की पहली पसंद नहीं थे? साल उन्नीस सौ चौरानवे में सिनेमाघरों में रिलीज हुई फिल्म दिलवाले ने बॉक्स ऑफिस पर हंगामा मचा दिया था। दर्शकों को ये फिल्म बेहद पसंद आई थी और इस फिल्म के सारे गाने भी सुपरहिट हुए थे। फिल्म के कुछ गाने तो आज भी लोगों के बीच काफ़ी मशहूर हैं। इतना ही नहीं, आज भी लोग इस फिल्म को बड़े चाव से देखते हैं। इस फिल्म के लिए अजय देवगन मेकर्स की पहली पसंद नहीं थे, बल्कि इस फिल्म के लिए सबसे पहला ऑफर अक्षय कुमार को दिया गया था। वहीं डेट्स की वजह से उन्होंने इस फिल्म को करने से इनकार कर दिया था। अक्षय कुमार के इस एक ना से अजय देवगन का डूबता करियर संवर गया था, लेकिन कैसे तो चलिए आपको बताते हैं। बता दें कि आपको अजय देवगन की फिल्मी करियर काफ़ी हद तक सफल रहा है और पिछले तीन दशकों से वह बॉक्स ऑफिस पर राज करते हुए नजर भी आ रहे हैं। अजय देवगन के दमदार अभिनय के लोग कायल हैं और आए दिन उनकी फिल्मों के इंतजार में रहते हैं। उन्होंने अब तक अपने करियर में एक से बढ़कर एक फिल्में बॉक्स ऑफिस पर दी हैं, लेकिन उनके करियर में एक वक्त ऐसा भी आया था जब सभी को लगने लगा था कि उनका करियर डूबने वाला है। अजय देवगन ने सुपरहिट फिल्म फूल और कांटे से साल उन्नीस सौ इक्यानवे में बॉलीवुड में कदम रखा था और अपनी पहली फिल्म से वे बॉलीवुड में छा गए थे। उसके बाद साल उन्नीस सौ बानवे में उनकी दूसरी फिल्म जिगर आई और ये भी बॉक्स ऑफिस पर सफल साबित हुई थी। यहाँ तक तो सब कुछ अजय के लिए काफ़ी अच्छा चल रहा था, लेकिन साल उन्नीस सौ तिरानवे में अजय के करियर के लिए एक चुनौती बनकर सामने आई थी। साल उन्नीस सौ तिरानवे में एक के बाद एक फ्लॉप और डिजास्टर फिल्मों के बाद लोगों को ये लगने लगा था कि अजय देवगन का करियर खत्म होने वाला है। सभी ने सोच ही लिया था कि उनका करियर अब डूब जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि साल उन्नीस सौ चौरानवे में अजय के हाथ एक ऐसी फिल्म लगी जिसने उनकी किस्मत चमका दी और ऐसे चमकाई कि आज भी अजय देवगन बॉक्स ऑफिस के बादशाह बने बैठे हैं। दरअसल साल उन्नीस सौ चौरानवे में आई फिल्म दिलवाले ने अजय देवगन को इंडस्ट्री में एक नई ऊंचाई दी थी। रिलीज के साथ ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी और देखते ही देखते अजय देवगन के साथ साथ सुनील शेट्टी की किस्मत भी इस फिल्म ने चमका दी थी। आपको बता दें कि इस फिल्म में अजय देवगन और सुनील शेट्टी के साथ रवीना टंडन भी मुख्य भूमिका में नजर आई थी। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.